चतरपुर में एक लड़की का आगे बढ़ने का जुनून इतना कि शादी करके वह सीधे परिक्षा देने पहुँच गई जैसे ही लड़की की शादी हुई तो विदाई के बाद लड़की ससुराल न जाते हुए सीधे B8 का एक्जाम देने चली गई परिक्षा का ऐसा जुनून की दुलन शादी करके सीधा परिक्षा देने यूनिवर्सिटी पहुँच गई आपको बता दे दुलन का नाम रितु नायक है जो ननोर यूपी की रहने वाली है और उसकी शादी बंदीकला निवासी आशिस्तिवारी के साथ हुई लेकिन जैसे ही दुलन की विदाय हुई तो वह ससुरालन जाकर अपने परिजनों के साथ सीधे यूनिवर्सिटी पहुँच गई बता दे रितु का बीएट का एक्जाम था उसके परिजनों ने बताया कि उनका परिवास शिक्षा को बहुत महत्व देता है और आज उसका एक्जाम है इसलिए रितु ससुरालना जाकर परिच्षा सेंटर पहुँच गई हम अभी बीएट के एक्जाम दिलाने के लिए आये हैं मेरे साले की कल साधी थी जिक आशी स्तेवारी है उनकी साधी रितु नायक से कल 15 फरवरी को हुई है और आज बिदा कराकर हम लोग सीधे पेपर दिलाने के लिए आये हैं क्योंकि आज उनका पेपर बीएड का भासा से संबंदिते एक बीएड का एक्जाम था जिस हमारी बिदा होने के बाद इतना समय नहीं था कि हम कोई अपना फंक्शन कर पाएं तो इसलिए पेपर इंपोर्टेंट था तो हम लोग सीधे एक्जाम सेंटर ही पहुँचे हैं अभी वो खबरें जो आपके काम की हैं वो खबरें जो आपके लिए ज़रूरी हैं हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटी क्विश्लेशन हम करते हैं सट्य का अनवेशन दखल नियूज आपके हथ में आप देख रहे हैं दखल नियूज